हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं स्वाति, मैं आप सबको पढ़ा रही हूँ आज class 10 science chapter number 1 chemical reaction and equation. तो इससे पहले के क्लास में हमने सारे पॉइंट्स डिस्कस किए थे जिनमें केमिकल इक्वेशन कैसे फॉर्म होता है, केमिकल रिएक्शन कैसे होता है, उसको बैलेंस कैसे करते हैं, अनबैलेंस केमिकल रिएक्शन क्या होता है, इन सब के बारे में हमने पढ़ा था। और जो अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन है उसको हमने बैलेंस भी करके देखा था। साथ ही साथ हमने एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एंडोथर्मिक रिएक्शन के भी बारे में पढ़ा था कि ये दोनों रिएक्शंस होते क्या हैं। एक्सोथर्मिक रिएक्शन में एनर्जी क्या हो रही थी, रिलीज हो रही थी, और एंडोथर्मिक में एब्जॉर्ब हो रही थी। तो इसके मैंने एग्जाम्पल्स भी आपको दिए थे, एग्जाम्स, एग्जाम्पल्स के भी थ्रू मैंने आपको समझाया था कि ये रिएक्शंस हम हमारे डेली लाइफ में किस तरीके से हो रहे होते हैं। तो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, most important topic in this chapter for board exams, which is types of chemical reaction. ठीक है, केमिकल रिएक्शंस के टाइप, टाइप्स के बारे में हम पढ़ेंगे, जिनमें मैंने आपको प-, ब-, पिछली क्लास में समझाया था, वो थे आपके combination reaction, decomposition reaction, displacement reaction, double displacement reaction, oxidation and reduction reaction. Oxidation and reduction reaction को हम इन दोनों का कंबाइंड फॉर्म जो होता है उसको हम रिडॉक्स रिएक्शन भी कहते हैं। रिडॉक्स रिएक्शन आपके बोर्ड के एग्जाम्स में आते ही आते हैं, चाहे वो 1 मार्क्स में आए, 2 मार्क्स में आए, या फिर पूरी केमिकल इक्वेशन उसके लिखने के लिए आ जाए, बट आते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट इक्वेशन है कॉम्बी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन, हम आज उसके बारे में पढ़ेंगे और डिकम्पोजिशन रिएक्शन के बारे में पढ़ेंगे। तो हम चलते हैं अपने फर्स्ट रिएक्शन की तरफ, जो कि है आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन में यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपके पास एक डायग्राम यहाँ पे मैंने दिया है। इस डायग्राम को सबसे पहले देखिए, इस डायग्राम में हो क्या रहा है। इस डायग्राम में आपको 3 बॉल्स दिख रही होंगी पर्पल कलर की। ये क्या है? ये एटम्स हैं। किसके एटम्स हैं? एमजी, मैग्नीशियम के एटम्स है ये, 3 मैग्नीशियम एटम्स। एंड यहाँ पे आप ब्लू कलर के आप देख रहे होगे, ये है नाइट्रोजन के 2 एटम्स। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मैग्नीशियम के 3 एटम्स हैं और नाइट्रोजन के 2 एटम्स हैं। और यहाँ पे आप एक छोटा सा सिंबल देख रहे होंगे जिसको हम कहते हैं एडिशन। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 3 atom of magnesium and 2 atom of nitrogen का एडिशन हो रहा है, ये दोनों क्या हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं, कॉम्बिनेशन हो रहा है। तो ये कंबाइन हो गए, क्या फॉर्म कर रहे हैं यहाँ पे, ये दोनों एक दूसरे के साथ कंबाइन हो गए, तो यहाँ पे फॉर्म किया Mg3N2, Mg3N2 मतलब कि मैग्नीशियम के 3 एटम और नाइट्रोजन के 2 एटम्स क्या हो गए, कंबाइन हो गए और न्यू सब्सटेंस हमें मिला एज अ प्रोडक्ट। तो हम चलते हैं अब इसकी डेफिनेशन की तरफ। What is the definition of combination reaction? Combination reaction का डेफिनेशन क्या होता है उसके बारे में हम जानते हैं। It may be defined as a chemical reaction in which two or more, यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, टू और मोर, दो या दो से ज्यादा जो सब्सटेंस होते हैं वो क्या हो रहे होते हैं, कंबाइन, एक साथ क्या हो रहे होते हैं, कंबाइन हो रहे होते हैं और क्या फॉर्म करते हैं, एक सिंगल सब्सटेंस फॉर्म करते हैं। सिंगल सब्सटेंस फॉर्म करते हैं तो हमें एक न्यू प्रोडक्ट मिलता है। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एक सिंपल सा एग्जांपल है कि अगर दो कोई से भी सब्सटेंस कंबाइन हो रहे हैं तो हमें एज अ प्रोडक्ट एक सिंगल सब्सटेंस मिलेगा कंबाइन होकर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तो हमारा हो गया कॉम्बिनेशन रिएक्शन का डेफिनेशन, और इस डेफिनेशन को समझना बहुत हार्ड नहीं है, एकदम इजी है। Two or more substance combined to form a single substance under a suitable condition, किसी भी एक सुटेबल कंडीशन में हमें न्यू सब्सटेंस मिल रहा है कंबाइन होके, वो आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहलाता है। और इस वाले डायग्राम से तो आप समझ ही गए होंगे कि 3 एटम ऑफ मैग्नीशियम और ये कंबाइन हो रहा है तो वो एक न्यू सब्सटेंस हमें मिल रहा है। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन को समझना और इजी हो गया है। तो हम चलते हैं अपने फर्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है कॉम्बिनेशन रिएक्शन का, वो है formation of water. Formation of water, water का, पानी का बनना, ये हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। ये एकदम नॉर्मल एग्जाम्पल है। किसी भी वाटर का बनना, फॉर्म होना, वो हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहलाता है। तो वाटर किस चीज से बनता है? यहाँ पे वाटर दो चीजों से बनता है, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अगर हम मिक्सअप करते हैं तो हमारा क्या बनता है, वाटर, H2O। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हाइड्रोजन के, हाइड्रोजन को हम डिनोट करते हैं H2 से, H2 यहाँ पे आप देख रहे होंगे H2, और ऑक्सीजन को हम डिनोट करते हैं O2 से। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 2 molecules of hydrogen plus 1 molecule of oxygen को जब हम प्लस करेंगे, कंबाइन करेंगे, तो हमें एज अ प्रोडक्ट क्या मिलेगा, हमें क्या प्रोडक्ट मिलेगा? तो यहाँ पे मिलेगा हमें H2O H2O मिलेगा। वाटर का जो सिंबॉलिक फॉर्म होता है वो क्या होता है? H2O। तो यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब मिक्सअप हो रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं, तो हमें क्या मिल रहा है? H2O मिल रहा है। किस फॉर्म में? लिक्विड फॉर्म में। लिक्विड फॉर्म में मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाइड्रोजन यहाँ पे क्या है आपका? हाइड्रोजन आपका यहाँ पे गैसियस स्टेट में है, गैसियस स्टेट में है आपका, और ऑक्सीजन भी यहाँ पे गैसियस स्टेट में है। बट ये दोनों जो जब कंबाइन हुए तो हमें क्या मिला? लिक्विड फॉर्म में H2O मिला। अब एक चीज नोटिस करिए, मैंने आपको बैलेंसिंग इक्वेशन बताया था कि हम किसी भी इक्वेशन को किस तरीके से बैलेंस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए हाइड्रोजन के सामने है टू, it means to to जा क्या हो जाएगा? टू टू जा फोर। तो यहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन के कितने एटम है? फोर इस साइड में, और ऑक्सीजन के कितने एटम है? टू। तो आप एक चीज नोटिस करिए, रिएक्टेंट साइड में अगर हाइड्रोजन फोर है और ऑक्सीजन टू है, बट यहाँ पे प्रोडक्ट साइड में तो हाइड्रोजन आपका क्या है? Only two. प्रोडक्ट साइड में आपका हाइड्रोजन क्या है? ओनली टू, और ऑक्सीजन क्या है? ओनली वन। तो हमें क्या करना है? इसको बैलेंस करना है, मतलब कि प्रोडक्ट साइड में हाइड्रोजन फोर होना चाहिए और, और ऑक्सीजन कितना होना चाहिए? टू। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एड ऑन कर देंगे टू। तो जब यहाँ पे हम एड ऑन करेंगे टू एच टू ओ के आगे, तो ये क्या हो जाएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, तो हाइड्रोजन फोर हो गया, और ऑक्सीजन के सामने लगा हुआ है, it means ये ऑक्सीजन से भी मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन भी आपका, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, टू। तो ये हमारा क्या हो गया, ये इक्वेशन हो गया बैलेंस। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल पे, जो कि है आपका बर्निंग ऑफ कोल, कोयले का जलना, कोल का बर्न होना। ये भी हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए हमारे पास है कार्बन, कार्बन का सिंबॉलिक फॉर्म होता है सी एंड ऑक्सीजन का होता है O2। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कार्बन आपका सॉलिड फॉर्म में है और यहाँ पे ऑक्सीजन आपका गैसियस फॉर्म में है। तो जब कार्बन और ऑक्सीजन एक दूसरे के साथ कंबाइन होंगे तो हमें एज अ प्रोडक्ट क्या मिलेगा, एज अ प्रोडक्ट हमें क्या मिलेगा, कार्बन का सी और ऑक्सीजन का टू।
CO2। हमें क्या मिलेगा? CO2। CO2 क्या होता है? Carbon dioxide. Carbon dioxide gas हमें मिलेगी, ठीक है। तो बर्निंग ऑफ कोल से as a product new substance जो बनेगा वो बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे आप नोटिस करिए कि दो जो रिएक्टेंट कंबाइन हो रहे हैं तो वो एक सिंगल सब्सटेंस बना रहे हैं, ये एक कंपाउंड बन रहा है, कार्बन और ऑक्सीजन का कंपाउंड बन रहा है, ये कंबाइन हो रहे हैं। तो ये क्या हो गया? CO2 gas. अब लास्ट हमारा जो है वो है, लास्ट एग्जांपल वो है कॉम्बिनेशन रिएक्शन का, calcium oxide reacts vigorously with water to produce slaked lime, जिसको हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस डायग्राम में आप समझिए, इस डायग्राम में ये रिएक्शन आपको क्या कहना चाह रहा है। तो यहाँ पे क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड जिसको हम CaO बोलते हैं, CaO। Calcium oxide को हम नॉर्मल जो नेम होता है इसका वो होता है क्विक लाइम। क्विक लाइम मतलब कि एक तरीके से सूखा चूना, हिंदी में हम इसको सूखा चूना कहते हैं। तो क्विक लाइम होता है कैल्शियम ऑक्साइड। तो इसको हम क्या करते हैं, एक हार्ड ग्लास ऑफ बीकर में रखते हैं, इनके टुकड़ों को, इनके टुकड़ों को रखते हैं हार्ड ग्लास ऑफ बीकर में, और इनमें क्या करते हैं हम वाटर ऐड कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाटर ऐड हो रहा है इसमें, तो ये क्या हो जाएगा, जो सूखा चूना है, जो क्विक लाइम है, उसमें जब हम वाटर ऐड कर रहे हैं तो वो क्या हो रहा है, वेट हो रहा है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, वो स्लेक्ड लाइम, स्लेक्ड लाइम बनेगा, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम बोलते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पे आप देख सकते हैं CaO, calcium oxide आपका सॉलिड फॉर्म में है और H2O आपका लिक्विड फॉर्म में है। तो सॉलिड फॉर्म का CO, कैल्शियम ऑक्साइड और लिक्विड फॉर्म में जो वाटर है वो दोनों जब कंबाइन होते हैं तो हमें मिलता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, वो भी एक्वस फॉर्म में। एक्वस फॉर्म में मिलता है हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जो कि आपका स्लेक्ड लाइम होता है, गीला चूना जिसको हम कहते हैं वो होता है स्लेक्ड लाइम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल थ्री जो केमिकल रिएक्शंस है वो है कॉम्बिनेशन रिएक्शन के केमिकल रिएक्शंस, ठीक है। तो यहाँ पे ये first chemical reaction, second chemical reaction और थर्ड केमिकल रिएक्शन, ये जो केमिकल रिएक्शंस है ना, ये जब आपके बोर्ड के एग्जाम्स में आते हैं तो ये डायरेक्टली आपको नहीं दे दिया जाता कि कैल्शियम ऑक्साइड ये और इसका इक्वेशन बनाइए। ये आपको एज अ हिंट दिया जाता है कि आपको यहाँ का रिएक्टेंट दे देंगे और आपको प्रोडक्ट फाइंड करना होगा कि जब कोई भी दो रिएक्टेंट मिक्सअप होते हैं तो उसका न्यू सब्सटेंस क्या बनेगा, तो वो आपको बताना पड़ता है वहां पे। तो ये जो थी ये हमारी कॉम्बिनेशन रिएक्शन का पूरा प्रोसेस था और ये एग्जाम्पल्स थे। तो जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारा डीकम्पोजिशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन का तो मतलब हम समझ गए थे कि कंबाइन होना, बट डीकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या है, डिकम्पोज हो रहा होता है, ब्रेकडाउन हो रहा होता है किसी भी सब्सटेंस का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन। डीकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या है, वहां पे क्या हो रहा था, कॉम्बिनेशन रिएक्शन में क्या हो रहा था कि दो चीजें अलग-अलग थी और प्रोडक्ट जब निकल रहा था तो वो दोनों चीजें कंबाइन हो रही थी। बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दोनों चीजें पहले से ही कंबाइंड है, मतलब कि अटैच्ड है। NaCl आपने सुना होगा, NaCl जो होता है वो होता है सॉल्ट, नमक जो आप अपने डेली रूटीन में जो खाने वगैरह में सब्जियों में जो डालते हैं, NaCl वो है ये। तो ये क्या होता है, सोडियम और क्लोरीन का मिक्सिंग होता है ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं NaCl जो है जब इसका डिकम्पोजिशन रिएक्शन मतलब कि डिकम्पोज होता है, ब्रेकडाउन होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, क्लोरीन और सोडियम में ये डिफरेंशिएट हो जाता है, बढ़ जाता है। किसमें, क्लोरीन और सोडियम में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये एक एग्जाम्पल भी मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में समझाया था। जब हम ए बी कोई भी सब्सटेंस अगर पहले से ही कंबाइन है, कंपाउंड बना हुआ है, तो वो क्या होगा, प्रोडक्ट में जाके अलग-अलग बढ़ जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा उस सब्सटेंस का, ठीक है। तो यहाँ पे डिकम्पोजिशन रिएक्शन का वही मतलब है कि कोई भी सब्सटेंस ब्रेकडाउन होना टू और मोर सिंपलर सब्सटेंस में। तो यहाँ पे आप इसका डेफिनेशन देख सकते हैं और इसको नोट डाउन कर, कर लीजिए। A reaction in which compound splits up into two or more simpler substance. यहाँ पे क्या हो रहा है, एक रिएक्शन है जिसमें वो कंपाउंड क्या हो रहा है, स्प्लिट हो रहा है, मतलब कि टूट रहा है टू और मोर सिंपलर सब्सटेंस में, जिसको हम क्या कहते हैं, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो ये सिंपल सा एक डेफिनेशन है जिसमें क्या हो रहा है कि कोई सब्सटेंस है वो ब्रेक डाउन हो रहा है, स्प्लिट हो रहा है और टू और मोर सब्सटेंस में बट रहा है, तो वो आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन कहला, कहलाएगा। तो यहाँ पे देखिए डिकम्पोजिशन रिएक्शन रिक्वायर्स एनर्जी। जब डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता है किसी भी Chemical रिएक्शन में, तो वहां पे क्या हो रहा है, उसको बहुत ज्यादा एनर्जी की जरूरत होती है वो रिएक्शन करने के लिए। तो यहाँ पे वो हीट, लाइट, इलेक्ट्रिसिटी, इन सब की उसको जरूरत होती है किसी भी रिएक्टेंट को ब्रेक डाउन करने के लिए, तोड़ने के लिए उसको किन तीन चीजों की जरूरत होती है, हीट, लाइट एंड इलेक्ट्रिसिटी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं reaction in which energy is absorbed by endothermic reaction. मैंने आपको एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक रिएक्शन के बारे में बताया था कि एक्सोथर्मिक में एनर्जी रिलीज होती है और एंडोथर्मिक में एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही होती है। तो यहाँ पे वही चीज हो रहा है। यहाँ पे जब डिकम्पोजिशन रिएक्शन में हीट, लाइट या इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ती है तो वहां पे वो एनर्जी क्या कर रहा होता है, एब्जॉर्ब कर रहा होता है। तो एनर्जी एब्जॉर्ब करने की ही वजह से वो किसी भी सब्सटेंस को तोड़ पाता है, ब्रेक डाउन कर पाता है। तो ये आपका एक तरीके से एंडोथर्मिक रिएक्शन कहलाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल थ्री टाइप्स होते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन के। टोटल थ्री टाइप्स होते हैं, कौन कौन से? थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन, पहला होता है थर्मल, जिसमें हीट का हम यूज करते हैं, हीट के थ्रू किसी भी सब्सटेंस को हम क्या करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं। फिर दूसरा होता है हमारा photo decomposition reaction. Photo decomposition reaction में क्या होता है, हम लाइट की हेल्प से किसी भी सब्सटेंस को क्या कर रहे होते हैं, ब्रेक डाउन कर रहे होते हैं। फिर तीसरा होता है हमारा इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन रिएक्शन। इलेक्ट्रिक मतलब यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी का यूज करके हम किसी भी सब्सटेंस को ब्रेक डाउन कर रहे होते हैं। तो ये क्या हो गया हमारा total three type of decomposition reaction हो गए, thermal, photo and electric. Thermal decomposition, photo decomposition and electric decomposition. तो ये टोटल हमारा डिकम्पोजिशन रिएक्शन का इंट्रो हो गया। तो इंट्रो के बाद हम चलते हैं इन सारे टाइप्स की तरफ कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन के टाइप्स क्या-क्या होते हैं। What is the types of decomposition reaction. तो यहाँ पे आप देखिए, सबसे पहला टाइप है आपका thermal decomposition reaction. Thermal decomposition reaction में हम देखते हैं, सबसे पहला एग्जांपल हम लेते हैं, when ferrous sulphate crystal, ferrous sulphate crystal are heated. Ferrous sulphate crystal को हम क्या कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आप एक डायग्राम देख रहे होंगे। इस डायग्राम में क्या है, एक बर्नर है, ठीक है। बर्नर में क्या है, एक बॉइलिंग ट्यूब है। इस ट्यूब को हमने लिया और क्या किया, टेस्ट ट्यूब होल्डर से उसको होल्ड किया और इसमें डाला हमने फेरस सल्फेट। फेरस सल्फेट जब इस टेस्ट ट्यूब में हमने डाला और इसको इस बर्नर पे रख के गर्म किया, तो यहाँ से आप देख रहे होंगे यहाँ पे गैसियस स्टेट में कुछ गैसेस निकल रही हैं इस टेस्ट ट्यूब से। वो कौन सी गैसेस है, कौन सी गैसेस है वो? वो है SO2 and SO3 gases. SO2 and SO3 gases. ये गैसेस जो होती है इनका बहुत ऑडोर स्मेल होता है, मतलब बहुत गंदा स्मेल होता है। तो ये जो गैसेस होती हैं ये कब निकलती है, जब फेरस सल्फेट, फेरस सल्फेट को हम हीट प्रोवाइड करते हैं बर्नर के थ्रू। बर्नर के थ्रू जब हम इसको हीट प्रोवाइड करते हैं तो ये क्या होता है, टेस्ट ट्यूब गर्म हो रहा होता है, और जब गर्म हो रहा होता है तो यहाँ पे जो फेरस सल्फेट है, ये जो फेरस सल्फेट है ये भी गर्म हो रहा होता है। तो उस टाइम पे इसको क्या मिल रही होती है, हीट। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है, हाँ ये जो है ये हीट है। ये हीट हमने फेरस सल्फेट को दिया तो यहाँ पे हमें क्या मिला, ferric oxide and sulphur dioxide and sulphur trioxide. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो फेरिक ऑक्साइड है इसके अलावा भी दो गैसेस हमें मिल रही हैं जो कि एटमॉस्फेयर में बाहर की तरफ निकल रही हैं इस टेस्ट ट्यूब से। वो है आपकी sulphur dioxide and sulphur trioxide gases. तो ये दोनों जो गैसेस हैं ये ऑडोर स्मेल के साथ इस टेस्ट ट्यूब से बाहर निकल रही होती हैं। तो यहाँ पे जो रिएक्शन है वो थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, मतलब कि यहाँ पे जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है वो हीट का यूज करके इस सब्सटेंस को ब्रेक, ब्रेक डाउन कर रहा है, तोड़ रहा है, फेरस सल्फेट को ब्रेक कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका डायग्राम है, ये आपका डेफिनेशन है और ये आपका केमिकल रिएक्शन है, ठीक है।
ये जो केमिकल रिएक्शन है ये आपके एग्जाम्स में, बोर्ड एग्जाम्स में इस तरीके से आ जाते हैं कि एक एक्स सब्सटेंस है, उस एक्स सब्सटेंस को हमने हीट प्रोवाइड किया, तो हीट प्रोवाइड करने के बाद कौन सी दो गैसेस एज अ प्रोडक्ट निकल रही होती हैं, तो उन दो गैसेस के नेम भी आपको बता दिए जाते हैं कि वो सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड होती है। बट हमें क्या पता करना होता है, ये जो एक्स सब्सटेंस है ये हमें पता करना होता है कि ये क्या होगा, रिएक्टेंट इसका क्या होगा। तो फर्स्ट एग्जांपल तो ये हमारा हो गया थर्मल डिकम्पोजिशन का। अब हम चलते हैं अपने सेकंड एग्जांपल पे, जो कि है थर्मल डिकम्पोजिशन का ही एग्जांपल। बट इसमें क्या है, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। हमारे पास लाइमस्टोन होता है, लाइमस्टोन मतलब कि चूने के जो पत्थर होते हैं उनको हम लेते हैं और क्या करते हैं, ये आप यहाँ पे एक मशीन देख रहे होंगे, इस मशीन के अंदर इन लाइमस्टोन्स को डाल दिया जाता है और इन लाइमस्टोन्स को डालने के बाद हीट प्रोवाइड की जाती है। बहुत ज़्यादा जब ये हीट हो जाता है तो हमें एज अ प्रोडक्ट क्या मिलता है, हमें मिलता है quicklime and carbon dioxide gas. ठीक है, हमें क्या मिलता है, quicklime and carbon dioxide gas, CaO and CO2। तो ये जो पूरा प्रोसेस है ये आपका थर्मल डिकम्पोजिशन का प्रोसेस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं thermal decomposition of calcium carbonate. Calcium carbonate इसको कहा जा रहा है, लाइमस्टोन को। लाइमस्टोन जो है वो आपका कैल्शियम कार्बोनेट है। To produce calcium oxide and carbon dioxide. तो जब हम कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, calcium oxide and carbon dioxide मिलता है। Is very important in many industries. ये जो होती है, ये जो प्रोडक्शन होता है कैल्शियम कार्बोनेट का हीट करने के बाद, ये बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं quicklime is produced by heating crushed limestone, मतलब कि लाइमस्टोन को हीट करके क्रश किया जाता है, तोड़ा जाता है 1100 डिग्री सेल्सियस पे, मतलब इतना हीट प्रोवाइड किया जाता है कैल्शियम कार्बोनेट को। और ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये मशीन, इसको हम कहते हैं शाफ्ट फर्नेस। शाफ्ट फर्नेस के अंदर हम कैल्शियम कार्बोनेट को डालते हैं और हीट प्रोवाइड करते हैं।
1100 डिग्री सेल्सियस। फिर हमें क्या मिलता है? The heat is of limestone releases carbon dioxide. जब लाइमस्टोन हीट हो रही होती है, गर्म हो रही होती है, तो वो क्या प्रोवाइड करती है? कार्बन डाइऑक्साइड प्रोवाइड करती है, लीविंग कैल्शियम ऑक्साइड। और कैल्शियम ऑक्साइड को यहाँ पे हमें ये पाउडर्ड फॉर्म में मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं after heating the quick lime is crushed then milled off to the appropriate fraction. तो ये क्या होता है, हमें एक अप्रोप्रिएट फ्रैक्शन में मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने एक रिएक्शन है, ये रिएक्शन है कैल्शियम कार्बोनेट जो कि आपका सॉलिड फॉर्म में है, और ये क्या है, लाइमस्टोन। इसको हम क्या कहते हैं, लाइमस्टोन कहते हैं। तो लाइमस्टोन को जब हम हीट प्रोवाइड करते हैं तो हीट प्रोवाइड करने के बाद हमें क्या मिलता है, कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड ये आपका किस फॉर्म में होता है, सॉलिड फॉर्म में होता है। और क्या मिलता है हमें, कार्बन डाइऑक्साइड CO2। ये क्या होता है आपका, गैसियस स्टेट में होता है। तो कार्बन, अ, कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड हमें मिलता है कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करने पे, मतलब कि इस लाइमस्टोन को हीट करने पे हमें मिलता है कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये एक हमारा थर्मल डिकम्पोजिशन का एग्जाम्पल है जिसमें लाइमस्टोन को क्विक लाइम में चेंज किया जाता है। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, ये भी हमारा थर्मल डिकम्पोजिशन का ही एग्जाम्पल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल थ्री एग्जाम्पल्स हम, हम देख रहे हैं। टू एग्जाम्पल्स तो हमने थर्मल डिकम्पोजिशन के देख लिए, अब ये हमारा थर्ड एग्जाम्पल है। तो थर्ड एग्जाम्पल में आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक डायग्राम है। इस डायग्राम में आप नोटिस कर रहे होंगे एक बर्नर है आपके पास, ठीक है। इस वुडन ब्लॉक से हमने इस बर्नर को क्या किया है, कनेक्ट कर दिया है, और कनेक्ट करने के बाद इसको हमने इसके ऊपर एक टेस्ट ट्यूब रख दिया है, बॉइलिंग ट्यूब, जिससे हम कोई भी चीजें इसमें डाल के और बॉईल करते हैं। तो एक हमने बॉइलिंग ट्यूब रख दिया और इसके अंदर हमने रखा है लेड नाइट्रेट। इस बॉइलिंग ट्यूब के अंदर लेड नाइट्रेट रख के फिर हमने क्या किया है, इस टोंग से, मतलब कि एक, अ, एक टोंग होता है, उसको हमने इस ट्यूब से पकड़, इस ट्यूब को पकड़ रखा है और बर्नर के ऊपर रख दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फायर है और इस बर्नर को पूरा हीट प्रोवाइड कर रहा है। तो इसके अंदर क्या है, लेड नाइट्रेट। तो लेड नाइट्रेट क्या हो रहा है, गर्म हो रहा है। तो heating of lead nitrate, lead nitrate के हीट की वजह से एमिशन ऑफ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। तो कौन सी गैस का एमिशन हो रहा है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस का एमिशन हो रहा है, जो कि आपका रेड ब्राउन फ्यूम होता है। मतलब कि ये रेड ब्राउन कलर का होता है जो कि ये, अ, इस टेस्ट ट्यूब से निकल रहा होता है। और ये, ये जो रेड ब्राउन फ्यूम होता है इसको हम क्या कहते हैं, NO2, NO2 कहते हैं, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे आप एक एग्जांपल देख रहे होंगे, thermal decomposition of lead nitrate to produce lead oxide. यहाँ पे क्या हो रहा है, लेड नाइट्रेट का थर्मल डिकम्पोजिशन हो रहा है और हमें क्या मिल रहा है, लेड नाइट्रेट मिल रहा है। नाइट्रोजन, अ, लेड नाइट्रेट जब हीट हम प्रोवाइड कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, लेड ऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। तो ये दोनों चीजें हमें मिल रही है और साथ ही साथ हमें मिल रहा है ऑक्सीजन। और यहाँ पे आप देख सकते हैं brown fumes are observed when you heat lead nitrate over flame. Flame के ऊपर जब हम लेड नाइट्रेट रखते हैं तो हमें क्या मिलता है, ब्राउन फ्यूम मिलता है, जो कि हमारा होता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है और यही होता है आपका ब्राउन कलर का फ्यूम। तो ये हमारे टोटल थर्मल डिकम्पोजिशन के थ्री एग्जाम्पल्स हो गए और ये थ्री एग्जाम्पल्स इन तीनों में से कोई ना कोई तो जरूरी जरूर पेपर में आता है। जैसे कि आपका मैंने पढ़ाया था लेड नाइट्रेट, फिर आपका हो गया ये दूसरा वाला लाइमस्टोन से क्विक लाइम में चेंज कर रहे हैं, और ये तीसरा हो गया फेरस सल्फेट को जब हीट करते थे तो फिर फेरिक ऑक्साइड हमें मिलता था। तो ये टोटल तीन एग्जाम्पल्स हमने पढ़े थर्मल डिकम्पोजिशन के। अब एट लास्ट हमारा है second last, not at last, क्योंकि ये है आपका फोटो डिकम्पोजिशन और लास्ट है हमारा इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो फोटो डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या हो रहा है, व्हेन सिल्वर क्लोराइड, यहाँ पे आप एक डायग्राम देख रहे होंगे, इस डायग्राम में क्या है, एक खिड़की है, एक विंडो है और विंडो से क्या आ रही है, सनलाइट आ रही है। यहाँ पे एक चाइना डिश रखा हुआ है और इस चाइना डिश में क्या है आपका AgCl। AgCl हम लोग किसको कहते हैं, सिल्वर क्लोराइड को। सिल्वर क्लोराइड जो है वो वाइट कलर का होता है और उसको हम इस, देखिए यहाँ पे सिल्वर क्लोराइड है, इसको हम, हमने इस चाइना डिश में रख दिया। अब इस चाइना डिश में जब हम रखेंगे तो इसके ऊपर क्या आ रही है, सनलाइट आ रही है, और सनलाइट आने की वजह से क्या हो रहा है, Silver chloride is exposed to sunlight, it decomposes. ये क्या हो गया? डिकम्पोज हो गया। और डिकम्पोज होने के बाद ये सिल्वर और क्लोरीन में बट गया। सिल्वर और क्लोरीन आयंस में ये ब्रेकडाउन हो गया। Where silver ion combine with oxygen atom in the atmosphere turns into grey color due to the formation of silver oxide. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब AgCl सिल्वर क्लोराइड को हम सनलाइट प्रोवाइड करते हैं तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा टू Ag। Ag जो होता है वो होता है सिल्वर का सिंबॉलिक फॉर्म। सिल्वर का सिंबॉलिक फॉर्म होता है Ag। तो ये आपका सॉलिड फॉर्म में मिलता है। इसके साथ हमें मिलता है chlorine, chlorine gas. Chlorine gas जो होता है वो एज अ प्रोडक्ट हमें मिलता है। तो सिल्वर क्लोराइड को जब हमने सनलाइट प्रोवाइड किया तो यहाँ पे ये टू पार्ट्स में ब्रेक डाउन हो गया। सबसे पहला सिल्वर आयन और दूसरा क्लोरीन आयन। तो ये जो सिल्वर आयन है, यहाँ पे क्या हो रहा है, जब ये सिल्वर आयन के ऊपर सनलाइट आई तो ये वाइट कलर का था, लेकिन ये सनलाइट की वजह से क्या हो गया, ब्रेक डाउन हो गया। यहाँ पे क्या बच गया, ओनली सिल्वर बच गया और जो क्लोरीन गैस थी वो इवॉल्व हो गई। तो ये जो है सिल्वर, ये जब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा, आएगा क्योंकि एटमॉस्फेयर में क्या है, ऑक्सीजन है, तो जब ये ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा तो इसका कलर धीरे-धीरे चेंज होने लगेगा। चेंज होने की वजह से इसका कलर क्या हो जाएगा, ग्रे कलर, ग्रे कलर का हो जाएगा ये। ये जैसे ही ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा ग्रे कलर का हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं सिल्वर ब्रोमाइन है, जैसे सिल्वर क्लोराइड सनलाइट के कांटेक्ट में आके ग्रे हो गया, उसी तरीके से सिल्वर ब्रोमाइन जो है वो भी सनलाइट के कांटेक्ट में आता है तो क्या हो जाएगा, सिल्वर अलग हो जाएगा सॉलिड फॉर्म में, और यहाँ पे ब्रोमाइन जो है वो भी अलग हो जाएगा गैसियस स्टेट में। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ब्रोमीन भी अलग हो जाएगा गैसियस स्टेट में। The above reactions are used in black and white photography. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो ऊपर की दोनों रिएक्शंस है ये ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में भी यूज होती है। आपने जो ब्लैक एंड व्हाइट फोटोज देखी होंगी तो उसमें इन दो, इन दोनों प्रोसेस का ही यूज किया जाता है, तभी पहले के टाइम पे ब्लैक एंड व्हाइट फोटोज बनाई जाती थी इसी प्रोसेस की हेल्प से। तो ये हमारा हो गया डिकम्पोजिशन रिएक्शन का दूसरा टाइप, सेकेंड टाइप, सबसे पहले हमने पढ़ा थर्मल डिकम्पोजिशन, फिर हमने पढ़ा फोटो डिकम्पोजिशन। तो एट लास्ट हमारा बचा है इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन रिएक्शन। वो हम स्टार्ट करेंगे कल की क्लास में। कल की क्लास में हम डिस्कशन करेंगे इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन रिएक्शन और जो नेक्स्ट टाइप्स हैं उनके बारे में, जैसे कि आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो गया, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो गया, ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, इन सारे रिएक्शंस के बारे में हम कल डिस्कस करेंगे कल की क्लास में। आज की क्लास के लिए इतना बहुत है। डिकम्पोजिशन के बारे में पढ़ लिया और कॉम्बिनेशन रिएक्शन के बारे में पढ़ लिया, तो ये सब जो है ये सब हमारे मेन पॉइंट्स हैं। तो कल की क्लास के लिए आ, हम इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन रिएक्शन पढ़ेंगे और जो बचे हुए टाइप्स हैं वो पढ़ेंगे। सो थैंक यू बच्चों, कल मिलते हैं। ओके।